मैं अशोक मादु साहब से एक छोटी सी चीज इसलिए समझ लूँ कि वो इंपॉर्टेंट है आजा दूसरी बात मैं यह कह दूँ अनिल सिना साहब हम सारजनिक रूप से मैं अपनी बात कह रहा हूं मैं जितना कहूं कि मैं साइंटिफिक माइंड है लोजिकल वो है लेकिन भ मैं अपने बाबाब के पैर चूप के आशरवाद लेता था कि यह मानता था कि उससे मैं निर्विग न रहूंगा अब इसको कोई अगर बच्चे की तविए खराब होती है बाक कर रहा हूं दो साल के अंदर वाले तो नजर इतारने का काम और जि मिर्चा जिसको नहीं वी आता है नजर उतार, नजर उतार, फोल करके नजर उतारने का काम तो मैं यह कह रहा हूं कि कुछ चीज़ें हमारी संस्कृति से जुड़ी है उसको शायद इस चीज़ से ने लेकिन शुब अशुब होता है एक पर्टिकुलर जात और मैं नाम ले लूँ जितने नेता लोग हैं पहला वोड धोबी से डलवाते हैं उनका जो प् वह अगर सामने दिख जाते लोग अपने घर के अंदर चले जाता हैं गौंक से जो विखती आता है वो उससे पूछ लीज़ेगा यह जितने लेता हैं और जितने खिला रही हैं जितने दकिया निवसी सेचन तर आप जो कह रहे थे सचन तरिंदुलकर ने हैं 2011 का 2013 का पूरा जो वो था वर्ल्ड कप था जो इंडिया जीता उसने विरंदर सहवाग को देशने नहीं दिया उसने का प्रेट मैंगे बैटे नहीं देखा है तुम नहीं देखा लूम के अंदर यह ऑन रिकॉर्ड सचिन तरिंदुलकर भी कह चुके हैं सहवाग भी कह उसने का मैंने पूरा मैंद देखा ही नहीं दिया जो आज सेमी गौड है आज हमारे लिए हुआ यह बात होती है तो उसी तरह से अशोक मातर साब एक तो पनौती वाला मामला राजस्थान से निकला राजस्थान में पनौती की मतलब नामकरन का शुरुआत हुई दूसरा म मैं आप से जल्दी सी एक चीज और पुछलू आज कल उन्होंने कहा था कि राजियेश पाइलट को कॉंग्रेस ने बेजज़त किया फला मा किया उसके बाद सचन पाइलट ने आज कहा है कि कहां से बोल रहा है मैं समझ लूँ मोदी जी क्या कॉंग्रेस के सारे असंतुष् कहत रहा है कि इनको गाली दीती टी कॉंग्रेस ने क्या उससे उनका फायदा हो रहा है और यह पाद तो वहीजाने हैं लेकिन असली बाह तो यह कि पज़िकॉ Teams कर रहे हैं वी लोग il Jaad के साथ में बंदा था वह परचारतांतर को देखा कि प्रचार दंद्र को देखता था जूंग की जूंग का सब्राप्रजार करता था और जो बोला कि जूंग के सच हो जाता है यह बात उनके द्वारा आई अपर मेरे खाले जिनमें उनकी ट्रेनिंग होई है इस दिए इनको इस बहुत समझा दिया कि सो बार बोला गया पूल लेते हैं कि करें गया इनकी फिलोस्थी का दोश है और जहां तक परहुते का सवाल है यह जो मुद्धा है इस मुद्धे से जदा इंपोर्टेंट बाते हैं जिन बुद्धों को लेके चर्षा की जाने चाहिए लेकिन उसके चर्षा हमारे मुल्क पर होती नहीं है और वो क्यों नहीं होती इसमें राजनितिक लोग साथ बहुत कौंश्यस हैं और समझ करके इस काम को करते हैं कि जनता इसमें उलत जाए अभ जब हमारे पास कोई विकल्प नहीं रहता है उस वक्त में हमारे पास ने एक ही विकल्प रहता है उपरवाला और उपरवाले को जब हम दमाग में बढ़ाते हैं आज साइंस और टेक्नोजी ने और विज्ञान ने इन सब कीजिएं को पहत पीछे चुट दिया है अभी बख़ाने या दाड़ा लगाने के लिए बढ़े रहेगा या जैसे अभी क्रिकेट का मैच हुआ उस में लोग यद्द कर रहे थे लोग हड़मान जी चालीसा कर रहे थे और भी जो तंतरम मंतर हैं सब कर रहे लेकिन क्रिकेट की बोल कहां पड़ेगी और किसके बल्ले से किता सिखर रिख लेगा किस रिकट पे लगेगी कौन कैज करेगा इधार तो उसके निर्फर करती है आप भगवान को माने या ना माने उसके में विवाद नहीं करना चाता अभी लेकिन ये तो सच है कि बहुत से कि तंत्र मंतर के बावॉजूर्ख भारत करक्ट में हाल गया और भारत के भृत्री निव्याच 8 लड़रे दे वहां ऐस कुछ नहीं हुआ है कि और उन्होंने कोई तंत्र मंतर नहीं चैए उन्होंने DS चेल खेला अister यह क्रवर्च Social कूर्ष के लेज़ 시간이 आग angles क्योंकि राम मंदिर बन गया, राम जी भली करेगा, तो राम जी के बरोसे रहो ना, अब योगी जी जो भगवा धारी हैं, उनको राजनिती करने के बजा है, उनको गोरखपुर्थ के उस मंदिर के अंदर बैठ करके भगवान की खिजमत करने चाहिए, और उन्होंने उसी की दिक्षा लिए, और भगवान की खित्मत करकर ये प्राथना करें वो, कि सारी दुनिया में शांती हो जाए, अमंद जान हो जाए, लेकिन वो तो फिक्रत करने में लगे है, भगवान के नाम पे भी फिक्रत, युग्यान के नाम पे भी फिक्रत, और पॉलिटिक्स के नाम यह पड़ा दुर्फा के पुरण समय चल रहा है और कोई भी सरकार बने राजिस्तान में चाहे कांग्रेश की बने चाहे भाजपा की बने लेकिन सरकारों का बनना या बिगड़ना यह किसी जादू मंतर का खेल नहीं है यह मत आता का खेल है वोटर किसको बोट आज दिना इस बहुत पुरानी ख़बरों को चापा है और चाप करके उसमें बताया है कि अशोब वेलोग के टाय में कित्चे अपराद हुए उन्होंने बताया है चांद बोलके पंब कांड के सारे अपरादी जूट गए वो यह कहना चाहते हैं मुसल्मानों सावधान हम आरे हैं तो इस कर रही है इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह कि अपराद उन्हों सावज़ा हिए और तो प्रकार का जो प्रकार है वह पॉलिटिकल के तरह से नहीं को ढु converter से तो चन्हिंसरह के मंदेगवा है बड़ी आबादी के अंदर उसे ना कुछ गठता रहता है क्यों भी लोगों के पास में फ्रस्टेशन है लोगों के पास में कोई रेकल्टिक विखुस्ता नहीं है और मत आता जो बिल्कुल अभी आज राजिस्तान में जैस परजार बंद हो जाएगा 25 तारी को पोली है आज सारे लोग इसी में लगे रहे हैं कि किसके गलाब क्या बो राजिस्तान के कुछ इंवर्सिटी इसका मैंने पता लगाया वहां सब्सक्राइब अच्छे पैसे लेके पिकरी और ऐसी हालात के अंदर हम अपने बच्चों को पढ़ाएंगा या खरीट के डिगरी देंगे अप तो वह साइंटिस्ट तो नहीं बने तो वह अच्छा डा कि अलोचना नहीं कर रहा हूं लेकिन मैं चाहता हूं कि लोक्तंतर के अंदर अगर बीजेपी आरेशस के लोग भागीदारी करते हैं या तो वह वाली बात कर लें गुरू गोलवार के जमाने में जो अपने आपको क्या दिखते हैं इस देश में हैं लोग के से मानने वाले और अपने सितांत पर चले जो लोक्तंतर में भाग ले रहे हैं तो सच्छी बातों का परचार करें ठीक बातों का परचार करें पनोती से क्या होगा पनोती से कुछ भी नहीं बनने वाला ना राउल सब्सक्राइब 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 सब्सक्राइब